नमस्कार दर्शकों, कांठल की आवाज़ डिजिटल न्यूज़ में आपका स्वागत है। तो शुरुआत करते हैं दिन भर की ताज़ा खबरों के साथ। निजी यात्री से भरी बस खाई में गिरी, बड़ा हादसा टला। दरअसल आपको बता दें कि pratapgarh से रतलाम जाने वाली बस में हुआ हादसा। हादसा दलोट के समीप निनोर गांव में हुआ। आसपास के व्यक्तियों ने बचाई यात्रियों की जान। खबर सालमगढ़ से है, यहाँ ब्लाइंड मर्डर का हुआ खुलासा, एक आरोपी को किया गिरफ्तार। वहीं pratapgarh विधायक हेमंत मीणा ने पंचायत समिति के अधिकारियों को कोताही नहीं बरतने के लिए दिए निर्देश। वहीं भाजपा ने भ्रष्टाचार और घोटाले को लेकर गांधी चौराहे पर कांग्रेस का पुतला फूका। उसी के साथ भारत आदिवासी पार्टी विधानसभा स्तरीय समीक्षा मीटिंग संपन्न। वहीं राजस्थान में भी अभी तक चीफ मिनिस्टर के रेस में कोई चेहरा साफ नहीं हुआ है। पूर्व सीएम वसुंधरा राजे पार्टी के लिए है दावेदार। वहीं राजनाथ ला सकते हैं जवाब पार्टी सूत्रों के लिए। वहीं खबर pratapgarh से आ रही है, शहर में शुक्रवार को सफाई व्यवस्था को सुधारने के लिए नगर परिषद सभापति राम कन्या प्रहलाद गुज्जर ने सफाई व्यवस्था की जानकारी लेते हुए शहर के वार्डों का निरीक्षण किया। वहीं डॉ-, कलेक्टर डॉक्टर इंद्रजीत यादव ने शुक्रवार को मिनी सचिवालय परिसर में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की समीक्षा को लेकर बैठक ली। वहीं एक नज़र अब मौसम पर डाल ली जाए तो जिले में 15 दिसंबर के बाद तेज होगी सर्दी, 11 से 12 दिसंबर से एक्टिव हो सकता है ठंड का प्रभाव। उत्तर भारत से उठने वाली बर्फीली हवाएं, जिससे राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, पश्चिम उत्तर प्रदेश के साथ पूरी मध्य प्रदेश और गुजरात के कई शहर होंगे प्रभावित।